Hello everyone, state public service commission राज्य लोक सेवा आयोग की द्वारा जो है यहाँ पर ये VACANCY है। Government assistant college assistant professor की VACANCY है। 1200 प्लस जो है टोटल यहाँ पर परमानेंट पोस्ट है, ऑल इंडिया लेवल की जॉब है। सो यहाँ पर जो सिलेक्शन है, सबसे बड़ी बात, चाहे वो नेट वाले हैं या पीएचडी वाले हैं या सेट क्वालिफाई कैंडिडेट है, सभी को जो चयन प्रक्रिया है वो सेम रहने वाली है। रिटन एग्जाम प्लस इंटरव्यू के आधार पर जो है सिलेक्शन आपका होने वाला है। तो यहाँ पर नेट और सेट क्वालिफाई कैंडिडेट्स के लिए चांसेस जो है assistant professor बनने के जो है काफ़ी ज़्यादा बन जाते हैं, ठीक है, क्योंकि डायरेक्ट RECRUITMENT में पीएचडी वालों को 30 अंक आउट ऑफ 100 जो है एक्स्ट्रा वेटेज उनको दिया जाता है, यहाँ पर ऐसा नहीं है। तो चलिए, ये जो VACANCY है ये एप्लीकेशन फॉर्म रीओपन हुए हैं और मध्य प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से जो VACANCY 2022 में निकली थी, नाउ यहाँ पे जो है जैसे कि इसकी अंतिम तिथि मैं बात करूँ तो लगभग मार्च 2023, मई, उसके बाद जुलाई हुई, इस टाइप से जो है, लेकिन ये दोबारा रीओपन किए गए हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं 15 दिसंबर 2023 तक इसकी अंतिम तिथि है। सब्जेक्ट आपके हिंदी है, इतिहास है, गृह विज्ञान, होम साइंस है, वनस्पति शास्त्र है, गणित है, संस्कृत है एंड ग्रंथपाल क्रीड़ा। तो ये सारे जो है यहाँ पर आपको जो है ये वाणिज्य यानी कि कॉमर्स एंड साथ ही साथ जो है आपको अन्य जो सब्जेक्ट है वो यहाँ पर आपको जो है मिलेंगे। एंड इनका जो अंतिम तिथि है आप यहाँ पर देख सकते हैं, एप्लीकेशन फॉर्म 15 दिसंबर 2023 तक जो है आप यहाँ पर जो है आ, अच्छा आ, जैसे ये VACANCY रीओपन, जैसे आ, कुछ कोर्ट केस वगैरह हो जाता है, जैसे यहाँ पर दिया गया है application form only for court case candidates 15 दिसंबर एप्लीकेशन फॉर्म है। तो दो प्रकार के जो है यहाँ पर ये आ, लिंक दिए गए हैं, दोनों हम ओपन करके देख लेते हैं। आ, यहाँ पे देखिए ये दिया गया है, तो यहाँ पे एडवर्टीजमेंट भी है। जब हम यहाँ पे एडवर्टीजमेंट पे क्लिक करेंगे तो एक पुराना एडवर्टीजमेंट आपको देखने को मिलेगा जो कि 31 मार्च 2023 इसकी अंतिम तिथि थी। फिर उसके बाद जुलाई तक जो है एप्लीकेशन यहाँ पर लिए गए थे। सो नाउ ये रीओपन है और आप यहाँ पर आवेदन जो है आ, कर सकते हैं। ठीक है, तो आ, यहाँ पे जो सिलेक्शन के चांसेस जो कैंडिडेट्स नेट सेट है उनके अच्छे खासे बन जाते हैं। उम्र सीमा यहाँ पर 21 से 40 वर्ष है, मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। VACANCY है, पे लेवल सत्तावन हज़ार सात सौ प्लस जो अन्य भत्ते वो यहाँ पर दिए होंगे। 55% अंकों के साथ मास्टर डिग्री प्लस नेट या सेट या पीएचडी आपके पास है तो आवेदन कर सकते हैं आप यहाँ पे। एंड आयु सीमा 21 से 40 वर्ष है, जबकि जो मध्य प्रदेश के जो रिजर्व कैंडिडेट्स हैं उनको यहाँ पर आयु सीमा में छूट प्रदान की जाएगी। ठीक है, जो सिलेक्शन है आपका ऑफलाइन एग्जाम होगा, ओ एम आर सीट आधारित, और उसके बाद इंटरव्यू होगा और इस प्रकार से सिलेक्शन आप ये सब जो है आपके।
जो एग्जामिनेशन सेंटर है आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये रहने वाले हैं। तो इस पर मैंने ऑलरेडी डिटेल्ड में वीडियो बनाया हुआ है, मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके आप इस जो वीडियो को देख सकते हैं। मध्य प्रदेश assistant professor जो है आ, किस प्रकार से चयन प्रक्रिया, ठीक है। तो अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन आप यहाँ पर कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए, वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.